तो यार आज बात करेंगे चंदरियान 2 के बारे में ये वो मिशन है जिसमें इडिया चांद पे कदम रखने से सिफ़ 2 किलो मिटर से रह गया और हमने इसे अपनी सेक्सेस समझ ली, हमने इसे अपनी जीश समझ ली लेकिन हमें एक बास समझना बहुत जरूरी है कि जीतना और कामयाब होना इतना असान नहीं है किसी के हाडने से हम जीतते नहीं है, किसी के गिरने से हम उड़ते नहीं है जीतता सिफ़ वो है जो गिर के उड़ता है और जीतता सिफ़ वो है जो गिरने की हिम्मत रखता है और इंसान उस वकट तक हाड़ता नहीं है जब तक वो भागना ना छोड़ते जब तक वो भागना रेस चल रही है और जब तक वो रुकेगानी रेस खतम नहीं होगी और एक ना एक दिन उसको कामयाभी मिलती है और लोग इंसान के failure को उस वकद तक याद रखते हैं जब तक वो जीतता नहीं है जिस दिन आप जीत गे आपके सारे failure को भूल जाएगा Thomas Edison ने एक हजार experiment की है क्या आप लोग को पता है? मुझे तो नहीं पता मुझे सिब ये पता है कि एक हजार experiment के बाद जो इतने experiment किया उसमें उसने बलविजात किया हर failure आपको आपके जीत के करीब लेके जा रहा होता है 2008 में एंडिया ने चंद्रयान 1 का mission किया तक जो मेरे खाल से इतना करीब तक पहुच भी नहीं पाया था और यहर एक वक्त ऐसा आता है कि आप अपना failure सबको खुशी खुशी बता रहे हो तो जैकमा को ही देख लो वहर किसी को जा के बताता है कि याद 24 लोग गे थे KFC पा जॉब करने के लिए और उसमें से एक reject हुआ और वो जैकमा था जब ऐसा वक्त आजाए कि लोगों को आप अपना failure खुशी खुशी बता रहे हो तो समझ जाओ के तुम कामियाबी के दर्फ जा रहे हो या तो कामियाब हो चुके हो देखो यार भाई जिंदगी में रिक्स लेना बहुत ज़रूरी है अब ये तुमारे उपर है कि तुम अपने हिसाब से जिंदगी जीना चाहते हो या दूसरे लोगों के हिसाब से और यार तुम अगर अपनी जिंदगी में कभी fail नहीं हुए ना तो समझ लो कि तुम कुछ भी नहीं कर रहे हैं ये बात की थी मुझे सही तरह नाम नहीं आरा ये लिखा हुआ उन्होंने कहा था इस यू डूनोट फेल इट्स मीन यू नाट इवन ट्राइंग आज हम उन पर हस रहे हैं कल वो चांद वा कोच वार हम पर हसेंगे हमें आदस सी होगी है कि लोगों को गिरते भी देखते हैं तो हमें हसी आजाती है किसी के बिजनिस लॉस पर जा रहा था तो हम अपना फाइदा उसमें ढून रही होते हैं लोगों की मजबूरी से फाइदा उठाने की हमें आदत हो गई है औरसी को हम अपनी जीत कहते हैं डिसेंटली बगराय ईद गई है कराची में बारिशे होई हैं बेपारी होते हैं उनका काफी नुकसान होगा वो नुकसान में अपने जानवर बेच के गई लेकिन जो शक्स जानवर खरीद के लाए है उसके लिए वो जीत थी कोई मार्ट कोई शॉपिंग मॉल बंद हो रहा होता है वो 50% फ्लैड आफ लगा लेते हैं चोई शक्स चाके पहले वाँ से चीज़े खरीद लेता है वो उसके लिए चीत होती है हम एक पल के लिए यह नहीं सोचते कि सामने वाले का कितना नुकसान हो रहा है कितनी तकलीफ से यह चीज़ हमें बेच रहा है चाहे वो कोई भी हो चाहे कोई भी बिस्निस हो किसी भी तरह की चीज़ हो कोई शक्स पर बाद हो जाता है उसके बाद कुछ नहीं बचता है वो अपना बचा कुछ बेच रहा होता है तो हम उसकी मजबूरी का फाइदा उठाते हैं हम अपने आपको उस बात पर समझदार कहते हैं कि हम उससे चीज कोई सस्ती ले रहे हैं हम उसको ओफर करते हैं गयार कैश पैसे ले लो हम उसकी मजबूरी का फाइदा उठाते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी नाकामी है लोगों के गिरने पर मत असो रेस में भागते रो रुको नहीं क्योंकि जब तक तुम रुकोगे नहीं रेस खतम नहीं होगी और जब तक तुम हार नहीं मानोगे उसकर तक तुम हारोगे नहीं इस बारे में सोचो और पतलो अपने आपको Best of luck